Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट यानी कि CAA के बारे में। हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह ने कहा है कि लोकसभा चुनाव से पहले देश में सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लागू हो जाएगा। उन्होंने कहा है कि CAA देश का एक्ट है, इसे हम यकीनन नोटिफाई करेंगे। इसे चुनाव से पहले नोटिफाई किया जाएगा और चुनाव से पहले इसे लागू भी किया जाएगा। इसे लेकर कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अमित शाह ने ET now global business summit में ये बातें कही हैं। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस सरकार ने CAA लागू करने का वादा किया था। जब कई देशों में अल्पसंख्यक लोगों पर अत्याचार हो रहे थे तो कांग्रेस ने रिफ्यूजियों को भरोसा दिलाया था कि वे भारत आ सकते हैं, उन्हें यहाँ की नागरिकता दी जाएगी। लेकिन अब कांग्रेस अपनी बात से मुकर रही है। गृह मंत्री ने ये भी कहा कि हमारे देश के अल्पसंख्यक समुदायों, खास तौर पर मुस्लिम समुदाय को उकसाया जा रहा है। CAA किसी की सिटीजनशिप नहीं छीन सकता क्योंकि इसमें ऐसा कोई प्रावधान है ही नहीं। CAA ऐसा एक्ट है जो बांग्लादेश, अफगानिस्तान और पाकिस्तान में अत्याचार सह रहे रिफ्यूजियों को नागरिकता दिलाएगा। CAA नागरिकता संशोधन कानून 2019 तीन पड़ोसी देशों पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश के उन अल्पसंख्यकों को भारतीय नागरिकता देने का रास्ता खोलता है जिन्होंने लंबे समय से भारत में शरण ली हुई है। इस कानून में किसी भी भारतीय, चाहे वह किसी भी मजहब का हो, की नागरिकता छीनने का कोई प्रावधान नहीं है। भारत के मुस्लिमों या किसी भी धर्म और समुदाय के लोगों की नागरिकता को इस कानून से कोई खतरा नहीं है। अब हम बात करेंगे कि CAA कब पारित हुआ था। CAA को भारतीय संसद में 11 दिसंबर 2019 को पारित किया गया था, जिसमें 125 वोट इसके पक्ष में पड़े थे और 105 वोट इसके खिलाफ थे। राष्ट्रपति द्वारा इस विधेयक को 12 दिसंबर को मंजूरी भी दी गई थी। सरकार और उनके समर्थक जहां इसे ऐतिहासिक कदम बता रहे हैं, वहीं विपक्ष मुस्लिम संगठन द्वारा इसका काफी विरोध किया गया था। नागरिक संशोधन कानून यानी कि CAA का full form citizenship amendment act है। ये संसद में पास होने से पहले CAB यानी कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल कहा जाता था। राष्ट्रपति की मुहर लगने के बाद यह बिल नागरिकता संशोधन कानून यानी कि CAA अर्थात सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट यानी एक्ट बन गया। अब हम बात करेंगे CAA को लेकर विवाद क्यों है। नागरिकता संशोधन कानून में अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान से विशिष्ट धार्मिक समुदायों हिंदू, सिख, जैन, ईसाई, बौद्ध और पारसी को अवैध अप्रवासियों के लिए भारतीय नागरिकता देने का प्रावधान है। इस पर कुछ आलोचकों का कहना है कि ये प्रावधान भेदभावपूर्ण है क्योंकि इसमें मुसलमानों को शामिल नहीं किया गया है, जिसके कारण ये विवादों से घिरा हुआ है। अब हम बात करेंगे कि इस कानून में मुस्लिमों को क्यों नहीं जोड़ा गया। गृह मंत्री अमित शाह ने नागरिकता संशोधन कानून को लेकर संसद में बताया था कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश मुस्लिम देश है, वहां धर्म के नाम पर बहुसंख्यक मुस्लिमों का उत्पीड़न नहीं होता है, जबकि इन देशों में हिंदुओं सहित अन्य समुदाय के लोगों को धर्म के आधार पर प्रताड़ित किया जाता है, इसलिए इन देशों के मुस्लिमों को नागरिकता कानून में शामिल नहीं किया गया है। हालांकि इसके बाद भी वह नागरिकता के लिए आवेदन कर सकते हैं, जिस पर सरकार विचार कर फैसला लेगी। CAA लागू होने के बाद नागरिकता देने का अधिकार पूरी तरह से केंद्र सरकार के पास होगा। पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से आए हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, ईसाई और पारसी धर्म से जुड़े शरणार्थियों को भारतीय नागरिकता दे दी जाएगी। जो लोग 31 दिसंबर 2014 से पहले भारत में आकर बस गए थे, उन्हें भी नागरिकता मिलेगी। इस कानून के तहत उन लोगों को अवैध प्रवासी माना गया है जो भारत में वैध यात्रा दस्तावेज यानी कि पासपोर्ट और वीजा के बगैर घुस आए हैं, या फिर वैध दस्तावेजों के साथ वो भारत में आए हैं लेकिन तय अवधि से ज्यादा समय तक यहाँ पर रुक गए हैं। अब हम बात करेंगे कि इसके तहत नागरिकता के लिए कैसे आवेदन किया जाएगा। नागरिकता पाने की पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन ही रखी गई है, जिसे लेकर एक ऑनलाइन पोर्टल भी तैयार किया जा चुका है। नागरिकता पाने के लिए आवेदकों को अपना वह साल बताना होगा जब उन्होंने बिना किसी दस्तावेज के भारत में प्रवेश किया था। आवेदक से किसी तरह का कोई दस्तावेज नहीं मांगा जाएगा। नागरिकता से जुड़े जितने भी मामले लंबित उन सबको ऑनलाइन ट्रांसफर कर दिया जाएगा। पात्र विस्थापितों को सिर्फ ऑनलाइन पोर्टल पर जाकर अपना आवेदन करना होगा, जिसके बाद गृह मंत्रालय आवेदन की जांच करेगा और आवेदक को नागरिकता जारी कर दी जाएगी। इसी से जुड़ा हुआ एक और विषय है यूनिफॉर्म सिविल कोड, जो हाल ही में उत्तराखंड में लागू हुआ है। यहाँ पर हम ये भी देखेंगे कि यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या है। UCC में देश में सभी धर्मों समुदायों के लिए एक समान, एक बराबर कानून बनाने की बात की गई है। आसान भाषा में समझे तो इस कानून का मतलब है देश में सभी धर्मों समुदायों के लिए कानून एक समान हो जाएगा। मजहब और धर्म के आधार पर मौजूदा अलग अलग कानून निष्प्रभावी हो जाएंगे। UCC के लागू होने के बाद कई बदलाव आएंगे, जैसे कि विवाह, तलाक, गोद लेने और संपत्ति में सभी के लिए एक नियम होगा। परिवार के सदस्यों के आपसी संबंध और अधिकारों में समानता होगी। जाति, धर्म या परंपरा के आधार पर नियमों में कोई रियायत नहीं दी जाएगी। किसी भी धर्म विशेष के लिए अलग से कोई नियम नहीं होगा।
अब हम बात करेंगे कि UCC की संवैधानिक वैधता क्या है। यूनिफॉर्म सिविल कोड संविधान के अनुच्छेद 44 के तहत आता है, जिसमें कहा गया है कि राज्य पूरे भारत में नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता सुनिश्चित करने का प्रयास करेंगे। इसी अनुच्छेद के तहत इस यूनिफॉर्म सिविल कोड को देश में लागू करने की मांग की जा रही है। UCC के लागू होने पर क्या होंगे बदलाव? तो UCC के लागू होने के बाद शादी, तलाक, संपत्ति, गोद लेने जैसे मामले, इन्हीं सभी में बदलाव होंगे। वहीं हर धर्म में शादी और तलाक के लिए एक ही कानून होगा। जो कानून हिंदुओं के लिए होगा वही दूसरों के लिए भी होगा। बिना तलाक के एक से ज्यादा शादी नहीं कर सकेंगे। शरीयत के अनुसार जायदाद का बंटवारा नहीं हो सकेगा। अब हम बात करेंगे कि UCC लागू होने से कौन से बदलाव नहीं होंगे। UCC को लेकर लोगों के दिमाग में कई तरह की कहानियां चल रही हैं, जिसके कारण ही कई लोग इसका विरोध करते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि असल में उन्हें इसके बारे में तरह तरह की भ्रांतियां हैं। UCC के लागू होने से क्या बदलाव होंगे? तो UCC के लागू होने के बाद लोगों की धार्मिक मान्यताओं पर किसी भी तरह की कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। UCC लागू होने के बाद धार्मिक रीति रिवाजों पर किसी भी तरह का कोई असर नहीं होगा। ऐसा भी नहीं है कि लोगों की शादियां पंडित या फिर मौलवी नहीं करा सकेंगे, यानी कि शादी कराने की प्रक्रिया में कोई बदलाव नहीं होंगे। इसके साथ ही आज का ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे YouTube channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.